क्यों? वीडियो नहीं आ रहा है?
नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास सैमसंग गैलेक्सी a22 है, a12 है या फिर a03s है, तो यहाँ पे आप fingerprint lock कैसे सेट कर सकते हैं।
वीडियो नहीं आ रहा है?
तो fingerprint lock की सेटिंग करने के लिए आप चले जाएंगे सेटिंग पे और यहाँ पे आपको इस तरह का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा।
वीडियो नहीं आ रहा है?
तो यहाँ पे आपको बायोमेट्रिक एंड सिक्योरिटी वाला जो ऑप्शन है आपको इस पर क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पे आपको फिंगरप्रिंट पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो भी आपके फ़ोन का लॉक है, पैटर्न या फिर पासवर्ड, वो एंटर कर लेंगे।
चलो कोई बात नहीं, ऐसे ही करना।
नेक्स्ट पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे अपना फिंगरप्रिंट स्कैन करना है कंटिन्यू पे क्लिक करके। अब यहाँ पे साइड में आपको fingerprint lock दे रखा होगा, पावर बटन के ऊपर ही आपको यहाँ पे स्कैन करना है। तो यहाँ पे चारों तरफ से फिंगर को घुमा घुमा के आप स्कैन कर लेंगे।
टास्क मैनेजर खोलना एक बार।
इसके बाद डन पे क्लिक कर लेना है और इसके बाद कुछ सेटिंग्स हैं फिंगरप्रिंट से रिलेटेड, वो कर लेनी है। अगर आपको फिंगरप्रिंट रिमूव करना है तो यहाँ पे क्लिक करके और इसके बाद रिमूव का ऑप्शन आ जाएगा, तो यहाँ से आप रिमूव कर सकते हैं या फिर रीनेम कर सकते हैं इसको।
एक बार और ट्राई करता हूँ।
और दूसरे फिंगर यहाँ से आप ऐड कर सकते हैं और यहाँ से आप फिंगरप्रिंट एडेड चेक कर सकते हैं।
यार ये मतलब कभी
और इसके बाद ये ऑन रहना चाहिए, ये ऑन रहना चाहिए आपका। और वेबसाइट वगैरह लॉगिन के लिए आप ऑन करना चाहते हैं तो इसे ऑन कर सकते हैं और सैमसंग अकाउंट के लिए आप इसे ऑन कर सकते हैं। तो इतनी सेटिंग आप यहाँ पे कर लीजिएगा और इसके बाद आप बैक कर लेंगे। अब यहाँ पे fingerprint lock या आप अगर ऐसे करके खोलते हैं तो फिंगरप्रिंट से आपका फ़ोन अनलॉक हो जाता है। तो इस टाइप से सेटिंग कर लीजिएगा। I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।
नहीं खुलता है।